फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है आप सबों का हमारा चैनल पे। अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को subscribe करें और बेल आइकन को दबा दें ताकि आपको लेटेस्ट नोटिफिकेशन मिलते रहे। आज का हमारा टॉपिक है simple interest. तो हम जानेंगे कि simple interest होता क्या है और इसके कुछ बेसिक फॉर्मूले से हम देखेंगे, उसके बाद कुछ एडवांस फॉर्मूले देखेंगे। तो simple interest क्या होता है, जैसे कि किसी से आप मनी बोरो किए तो उस पर जो इंटरेस्ट दिया जाता है उसको बोला जाता है simple interest. लेकिन एक चीज़ ध्यान देना है कि केवल मनी बोरोड यहाँ पे इंक्लूड होगा, दूसरा कोई भी अमाउंट इंक्लूड नहीं होगा। अब प्रिंसिपल क्या होता है, जो मनी हम लोग बोरोड किए उसी को प्रिंसिपल बोला जाता है। और जब ये प्रिंसिपल और इंटरेस्ट जब जुड़ जाता है कंबाइंड फॉर्म में तो उसको बोलते हैं अमाउंट। और जिस रेट पे पैसा लिया जाता है रेट ऑफ interest बोला जाता है, और जितने समय के लिए लिया जाता है उसको बोला जाता है टाइम पीरियड। तो ये कुछ बेसिक टर्मिनोलॉजीज़ है जो कि simple interest में हर जगह यूज़ होंगे। अब हम लोग चलिए इसके आगे देखते हैं कि इसके आगे बेसिक फॉर्मूलेज क्या हैं। देखिए, सबसे बेसिक फार्मूला हमारे पास दो है, एक है amount is equal to principal plus simple interest, और simple interest is equal to principal into rate into time divide by hundred, यानी कि हम लोग बोल सकते हैं P R T divide by hundred. यही दो बेसिक फॉर्मूले हमारे पास है। अब इन्हीं दो बेसिक फॉर्मूले से बाकी सारे फॉर्मूले डिराइव होंगे और वही सारे सारे फॉर्मूले हम लोग अब देखने वाले हैं। देखने वाली बात यह है कि ये सारे फॉर्मूले डायरेक्ट यूज़ करके हम लोग एक झटके में क्वेश्चन बना सकते हैं। तो हमारे पास एक क्वेश्चन है, यहाँ पे प्रिंसिपल दिया हुआ है five thousand, rate of interest है सेवन परसेंट पर एनम और टाइम है थ्री इयर्स। तो यहाँ पे simple interest निकालने को बोला गया है, तो सिंपली simple interest वाला फॉर्मूला यूज़ करेंगे जो कि P into R into T divide by hundred है। यहाँ पे P, R और T का वैल्यू सब्सटीट्यूट करेंगे और सब्सटीट्यूट करने के बाद हम लोग डायरेक्ट इसको सॉल्व कर देंगे। और सॉल्व करने के बाद जो हमारा आंसर आएगा जो है वन ज़ीरो फाइव ज़ीरो, वही हमारा simple interest हो जाएगा। ये तो एक बेसिक क्वेश्चन लिया ताकि आपको फॉर्मूला कैसे यूज़ करना है समझ में आए। अब देखिए एक और टाइप हमारे पास आता है, अगर अलग रेट दिया हो और अलग टाइम पीरियड्स दिया हो, अलग अलग ड्यूरेशन के लिए अलग अलग तब टाइम पीरियड दिया हो, तो इस केस में हम लोग कैसे निकालेंगे। तो हम लोग हर एक साल का जैसे कि टी वन मान लिए, टी टू मान लिए, टी थ्री मान लिए और rate of interest R one, R two, R three मान लिए। तो simply formula for three years क्या हो जाएगा, P into whole into R one T one plus R two T two plus R three T three divide by hundred. ये बेसिक सा फार्मूला है, इसको यूज़ करना है और डायरेक्ट आंसर ले आना है। देखिए उसी टाइप का एक क्वेश्चन हमारा दिया हुआ है यहाँ पे, जो कि तीन, तीन डिफरेंट ईयर्स के लिए तीन डिफरेंट रेट ऑफ interest है, ठीक है। और यहाँ पे क्या बोला गया कि interest at the end of thirteen years हमारे पास ट्वेल्व थाउजेंड है, तो हमको मनी बोरोड निकालना है, यानी कि हमको प्रिंसिपल निकालना है। यहाँ पे क्लियरली दिख रहा है कि मनी बोरोड है, तो जिस तरह जब भी मनी बोरोड आए मतलब कि प्रिंसिपल निकालना है। तो हमारे पास गिवन कंडीशंस ये सारे हैं। अब इसको यूज़ करके हमको मनी बोरोड निकालना है, यानी कि हमको प्रिंसिपल निकालना है। तो हमारे पास इस, इससे पहले हमने फॉर्मूला देखा, वो simple interest क्या था, P into whole into R one T one plus R two T two plus R three T three. यहाँ पे सारे वैल्यूज हम लोग सब्स्टिट्यूट कर देंगे और बाकी बच्चा केवल एक अननोन रह जाएगा, वो है पी, यानी कि प्रिंसिपल। तो यहाँ से डायरेक्ट इस इक्वेशन को सॉल्व करने के बाद हमारा पी का वैल्यू निकल के सीधे सीधे आ जाएगा। तो हमारा पी का वैल्यू क्या हो जाएगा, P is equal to twelve thousand into hundred divide by one twenty, that is nothing but ten thousand. एक और टाइप लेते हैं जहाँ पे if certain sum of become money, money becomes N times of itself in T years on simple interest. मतलब क्या है, कोई मनी है वो क्या होता है, दो गुना तीन गुना चार गुना हो जाता है। तो इस तरह के केस में रेट ऑफ interest निकालने के लिए सिंपली हम लोग करेंगे N minus one divide by T. N क्या है, कितना गुना हुआ, और टी क्या है, टाइम। और टाइम निकालने के लिए सिंपली इसको रिवर्स कर देंगे, N minus one divide by R. तो हमारे यहाँ से आर और टी डायरेक्ट निकल जाएगा। इस तरह के क्वेश्चन में डायरेक्ट निकल जाएगा। तो ये सारे फार्मूला बेसिक फार्मूला से डिराइव होते हैं। अब इस पर हम एक एग्जाम्पल लेते हैं। जैसे बोला गया sum of money double itself in eight years then the interest rate is. अब क्या हो रहा है, एक यहाँ पे अमाउंट है जो कि डबल हो जा रहा है आठ साल में, तो यहाँ पे रेट ऑफ interest निकालना है। तो सिंपली क्या करेंगे, rate of interest equal to N minus one by T. अब एन क्या है, यहाँ पे कितना गुना हो रहा है, दो गुना हो रहा है, तो डबल का दो minus one divide by eight into hundred. तो यहाँ से हमारा रेट ऑफ interest निकल के आ जाएगा ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट। इस तरह का क्वेश्चन जनरली competitative exams में आपको देखने को मिल जाएंगे। अब यहाँ पे देखिए इसी तरह का एक क्वेश्चन और लिया है जिसमें कि टाइम पीरियड निकालना है। Six percent rate of interest दिया हुआ है और सम ऑफ मनी क्या हो रहा है, डबल हो जा रहा है। तो पूछ रहा है कि ये मनी डबल कितने साल में होगा, तो वो हमको निकालना है टाइम ऑफ interest. तो यहाँ पे सिंपली वही formula, time is equal to N minus one by R. तो एन क्या है टू और आर रेट ऑफ interest सिक्स दिया हुआ है। और इसको सॉल्व करेंगे तो हमारे पास टाइम निकल जाएगा sixteen two by three years. तो इस तरह का क्वेश्चन बेसिक एग्जाम में हर बार आपको देखने को मिलेंगे, जो कि आप डायरेक्ट फार्मूला पुट कीजिए और आंसर निकालिए। और अगर आप ट्रेडिशनल मेथड से सॉल्व करने बैठ जाएंगे तो आपको पाँच से दस मिनट लग जाएंगे। उसी तरह का एक और क्वेश्चन है जहाँ पे क्या हुआ है, दो दो कंडीशंस दिए हुए हैं। एन वन टाइम्स हो जाता है R one rate of interest पे और एन टू टाइम्स हो जाता है R two rate of interest पे। और यहाँ पे तो तब हम लोग को रेट ऑफ interest निकालना है। इस तरह के कंडीशन में हमारा, हमने, हमने जो फार्मूला डिराइव किया है वो आपको नज़र आ रहा है, वो है N two minus one into whole R one divide by N one minus one. इस फार्मूला को यूज़ करके हम लोग डायरेक्ट रेट निकाल सकते हैं। उसी तरह टी टू भी निकालना होगा तो simply N two minus one whole into T one divide by N one minus one. ये दो बेसिक फार्मूलेज हैं। आप इस पर हम लोग क्वेश्चन लेते हैं तब हमें आगे इस फार्मूला का कॉन्सेप्ट समझ में आ जाएगा।
देखिए एक टाइप का क्वेश्चन है, a sum of money at simple interest triple itself in 15 years, it will become 5 times of itself in how many years. देखिए यहाँ पे टाइम पूछा गया तो सिंपली टाइम वाला फॉर्मूला यूज करेंगे, N two minus one into T one divide by N one minus one, value put करेंगे, सॉल्व कर देंगे, आंसर आ जाएगा 30 ईयर्स। इस तरह का क्वेश्चन को अगर आप करने बैठ जाएंगे कम से कम 10 मिनट लगेगा ट्रेडिशनल मेथड से, लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हैं केवल फार्मूला पुट कीजिए और वैल्यू का आंसर पाइए। देखिए एक टाइप और लेते हैं, if simple interest becomes N times of principal, simple interest क्या हो रहा है, एन टाइम्स हो जा रहा है, मान लीजिए 2 गुना 4 गुना 5 गुना हो जा रहा है किसका, प्रिंसिपल का। तो इस तरह के केस में हमारा एक बेसिक फॉर्मूला बनता है R T is equal to N into hundred. अब इस फॉर्मूला का यूज़ करके मुझे जो बोला जाएगा आर तो आर निकल जाएगा, टी तो टी निकल जाएगा। जैसे कि यहाँ पे क्वेश्चन हमारा आ चुका है कि <clears throat> टाइम दिया हुआ six one by four years, अब वो दिख-, बता, बता रहा है कि वो simple interest का three by eight of the sum हो जाएगा। तो यहाँ पे simple interest इक्वल टू क्या है, पी इंटू एन, वो हम का कॉन्सेप्ट लग रहा है, ठीक है। तो हमको यहाँ पे रेट ऑफ interest निकालना बोला गया है, तो क्या हो जाएगा, R T equal to N into hundred. हमारे पास सारे नोन है, आर नोन नहीं है, तो हमारा वैल्यू पुट कर देंगे तो आर हमारा 6% आ जाएगा। उम्मीद है आपको कॉन्सेप्ट समझ में आ रहा होगा। आपको करना कुछ नहीं है, सीधे वैल्यू पुट करना है और आंसर पाना है। लेकिन ये सब फॉर्मूला याद रखना है क्योंकि ये फॉर्मूला से क्वेश्चन आसान हो जाएंगे। अब उसी तरह क्या था, अब देखिए सेम कॉन्सेप्ट है, बस यहाँ पे अमाउंट आ गया है। अगर amount is equal to principal के कितना गुना हो जाता है, एन गुना हो जाता है, 2 गुना 4 गुना 5 गुना, तब क्या होगा, R T is equal to N into hundred. यहाँ भी सेम कॉन्सेप्ट लगेगा। तो उसी तरह का एक क्वेश्चन हमने लिया है जहाँ के 5 गुना हो जाता है sum at the end of 20 years, तो रेट ऑफ interest निकालना है। तो यहाँ पे हमारा देख रहे हैं अमाउंट क्या हो रहा है, 5 गुना हो जा रहा है, तो हमारा वही फॉर्मूला यूज़ हो रहा है, amount is equal to principal into N times. तो हम यूज़ कर सकते हैं क्या, R T is equal to N into hundred. तो इससे हम लोग रेट ऑफ interest डायरेक्टली निकाल सकते हैं क्योंकि हमारे पास टी नोन है और कितना गुना हो रहा है वो भी नोन है। तो यहाँ से हमारा आर निकल के आ जाएगा परसेंट, that is 25%। उम्मीद है आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आ रहा होगा। चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट टाइप की ओर। देखिए इसमें क्या है, अगर दो simple interest के बीच में डिफरेंस एक्स दिया हुआ है या फिर दो simple interest दिया हुआ है, उसके हम लोग डिफरेंस कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है। At different annual rate and different time, दोनों का एनुअल रेट अलग है, दोनों का टाइम अलग है, तब प्रिंसिपल कैसे निकलेगा, X into hundred divide difference into rate, difference in rate into difference in time. Numerator में क्या रहेगा, एक्स इंटू हंड्रेड, नीचे क्या होगा, रेट का डिफरेंस और टाइम का डिफरेंस, दोनों को मल्टीप्लाई कर देना है। तो यहाँ से डायरेक्ट हमारा प्रिंसिपल निकल के आ जाएगा। चलिए इस पे बेस्ड कुछ क्वेश्चंस लेते हैं, तब हमें ये कॉन्सेप्ट क्लियर होगा।
देखिए यहाँ पे दिया हुआ है, if a sum amounts to X one in T years at R one percent and then this sum amounts to X two in T at R two years, then sum is given by. देखिए यहाँ पर भी क्वेश्चन सेम है, बस यहाँ पे अमाउंट आ गया है। तो इस तरह का क्वेश्चन में भी सेम कॉन्सेप्ट है, बस यहाँ पे अमाउंट आ गया है इंटरेस्ट की जगह। तो इंटरेस्ट हो या अमाउंट हो, यहाँ प्रिंसिपल निकालने का फॉर्मूला जो है वो सेम हो जाएगा, difference in time into hundred by difference in rate into time. यहाँ पे टाइम आ रहा है, वहाँ पे डिफरेंस इन टाइम आ रहा था, बस इतना ही अंतर है, बाकी सारा कॉन्सेप्ट यहाँ का और वहाँ का सेम है। ठीक है, अब देखिए एक और हमारे पास कॉन्सेप्ट, कॉन्सेप्ट आ रहा है, if sum is to be deposited in equal instalments then equal instalment क्या होगा। मान लीजिए हम लोग कहीं से लोन लेते हैं तो इक्वल इंस्टॉलमेंट में लेते हैं ना, तो ये डायरेक्ट फॉर्मूला हम लोग यूज़ करेंगे तो हमारा जो इक्वल इंस्टॉलमेंट्स है वो कितने, हर एक इंस्टॉलमेंट वो निकल जाएगा। तो जैसे चार बार में हम लोग पैसा दे रहे हैं, पाँच बार में पैसा दे रहे हैं, तो वो हम लोग का डायरेक्ट यहाँ से एक सिंपल कॉन्सेप्ट से निकल के आ जाएगा। चलिए एक नेक्स्ट कॉन्सेप्ट की ओर लेते हैं कि हम लोग को rate of interest current deposit plan. देखिए जब भी क्वेश्चन में आ जाए करंट डिपॉजिट प्लान तो कैसे निकालना है, तो सिंपली कुछ नहीं करना है, simple interest into twenty four hundred divide by N into N plus one into deposited sum. इस फॉर्मूले को यूज़ करना है और डायरेक्टली हम लोग रेट ऑफ इंटरेस्ट कैलकुलेट कर सकते हैं करंट डिपॉजिटेड सिस्टम में। देखिए ये आज हमारा का लास्ट टाइप है, if a certain sum P amounts to rupees A one in T one years at rate of interest R percent and the same sum amounts to rupees A two in T two years at same rate of interest, then R percent is. ये कॉन्सेप्ट सिंपली यूज़ करना है, डिफरेंस ऑफ अमाउंट जो है वो न्यूमरेटर में रखना है और नी-, नीचे हमारा डिनोमिनेटर में जाएगा A two T one minus A one T two, तो ये हमारा रेट ऑफ परसेंट निकल जाएगा। उसी तरह प्रिंसिपल निकालना होगा तो A two T one minus A one T two divide by T one minus T two. बस आप ये फॉर्मूला याद कर लीजिए, बाकी और आपको कुछ नहीं करना है, वैल्यू पुट करना है, आंसर मिल जाएगा चुटकियों में। उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा, और अगर आप कोई और टॉपिक पे वीडियो चाहते हैं तो comment करें, वीडियो को लाइक करें, share करें और चैनल को subscribe करें। Thank you for watching the video.